हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Zest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एनटीपीसी की जो सीबीटी टू की answer key है वो आ चुकी है और आपकी लेवल वाइज कट ऑफ क्या रह सकती है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या जा सकती है, उसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो बिना कोई देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो सबसे पहले मैं बताने वाला हूं level 2 के बारे में आपको कट ऑफ क्या रह सकती है। तो level 2 की जो कट ऑफ है वो यूआर के लिए 75 प्लस अगर आपके मार्क्स बन रहे हैं level 2 के लिए तो आप टाइपिंग के लिए जाहिर सी बात है बुलाए जाएंगे। अगर 73 मार्क्स आपके या फिर 71 मार्क्स 72 मार्क्स आप मान सकते हैं ई, ई डब्ल्यू एस के लिए, आप एकदम सेफ हैं। ओबीसी की अगर मैं बात करता हूं तो 65 प्लस मार्क्स अगर आपके बन रहे हैं level 2 के लिए तो आप टाइपिंग के लिए बुलाए जाएंगे। लेकिन अगर एससी की अगर मैं बात करता हूं तो 75 और एसटी की 55 पर टाइपिंग के लिए आपको बुलाया जाएगा, क्योंकि टाइपिंग के लिए जो है एट गुना एट टाइम्स कैंडिडेट को कॉल की जानी है। तो level 2 के लिए टाइपिंग के लिए ये कट ऑफ आपकी रह चुकी है। अगर मैं बात करता हूँ फाइनल कट ऑफ के बारे में तो फाइनल कट ऑफ के लिए आप इसमें प्लस माइनस थ्री कर सकते हैं, क्योंकि 3 का मतलब है आप इसको 75 से 78 कर लीजिए, इसको 72 से 75, 65 से 68 और एससी में 63 और एसटी में 58। अगर मैं बात करता हूँ level 3 की, तो level 3 के अंदर जो कट ऑफ आपकी जा सकती है, देखिए कट ऑफ जो है अब हाई जाने के चांसेस बिल्कुल भी नहीं है। जो कट ऑफ जाएगी वो एवरेज कट ऑफ ही हर शिफ्ट के अंदर, हर लेवल के अंदर जानी है, क्योंकि कोई नॉर्मलाइजेशन नहीं है। नॉर्मलाइजेशन के होने से जो कट ऑफ है वो एकदम से बूस्ट हो जाती है, क्योंकि किसी को ज़्यादा नॉर्मलाइजेशन मिलता है, किसी को कम, तो काफ़ी ज़्यादा अंतर देखने के लिए मिलता है। लेकिन इस बार शिफ्ट्स के अंदर जो है कोई भी नॉर्मलाइजेशन जो है वो नहीं है, इस वजह से जो आपकी कट ऑफ है वो एवरेज ही रहेगी। आप इसके बारे में बिल्कुल भी टेंशन ना लीजिएगा। तो level 3 की अगर मैं कट ऑफ की बात करता हूँ तो 74 प्लस यूआर के लिए, 70 प्लस ईडब्ल्यूएस के लिए, 65 प्लस ओबीसी के लिए और 72 प्लस सॉरी 62 प्लस एससी के लिए और 58 प्लस आपके मार्क्स हैं अगर, तो आप level 3 के लिए क्वालिफाइड किए जा सकते हैं। अब मैं बात करता हूँ सबसे मेन जो लेवल है level 5। देखिए level 5 का जो एवरेज अटैम्प्ट रहा था कैंडिडेट्स का, एवरेज अटैम्प्ट जो था वो 95 हाईएस्ट और 85 टू 95 ये आपका एवरेज अटैम्प्ट रहा था। और अगर ओवरऑल जो एवरेज अटैम्प्ट की बात की जाए तो वो 80 टू 90 जो है आपका एवरेज अटैम्प्ट रहा था। तो level 5 की जो मैं कट ऑफ आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताने वाला हूँ, फाइनल कट ऑफ भी मैं इसमें बताऊँगा और आपको टाइपिंग के लिए क्या कट ऑफ रह सकती है। जो लेवल, level 6 की जो कट ऑफ थी उसी के अराउंड आपकी जो है level 5 की कट ऑफ रहने वाली है। इसके अंदर यूआर में आपका 75 प्लस, ईडब्ल्यूएस में आपका 72, इसके अंदर आपका 68 और एससी के अंदर आपका अगर सेक्स 60 प्लस मार्क्स अगर बन रहे हैं तो आप एक सेफ जोन में हैं, जोन में हैं। और एसटी की अगर कट ऑफ की बात करता हूं तो 55 अगर आपके मार्क्स हैं तो आप टाइपिंग के लिए बुलाए जाएंगे ज़रूर। अगर मैं फाइनल कट ऑफ की बात करता हूं तो प्लस माइनस आप 3 कर कर चल सकते हैं, क्योंकि फाइनल कट ऑफ जो है वो एक ही कैंडिडेट को मिलेगी एक पोस्ट। अब इसके अंदर जो है वो 8 टाइम्स कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, इसलिए थोड़ी सी कट ऑफ जो है कम रखनी पड़ेगी। लेकिन जो फाइनल कट ऑफ होगी वो 2 से 3 बार, 2 से 3 नंबर ज़्यादा हो सकती है। अब इसके अंदर मैं एक आपको फैक्ट बता देता हूँ। अगर आपने पोस्ट प्रेफरेंस जो है, पोस्ट प्रेफरेंस जो है आपने ठीक भरी हैं तो आपको पोस्ट मिल जाएगी। लेकिन अगर आपने मान लीजिए कि जो पोस्ट प्रेफरेंस है सबसे पहले आपने 4 जो पोस्ट हैं वो आपने टाइपिंग वाली डाल रखी हैं, लेकिन टाइपिंग आपका क्लियर नहीं हुआ, तो आप इन चारों पोस्टों पर तो कभी भी पोस्ट आपको ये चारों तो मिल नहीं पाएंगी। जो बची हुई पोस्ट होंगी अगर आपके मार्क्स ज़्यादा होंगे तो आपको वो पोस्ट मिल जाएगी। लेकिन अगर किसी भी कैंडिडेट ने विदाउट टाइपिंग यानी कि नॉन टाइपिंग वाली जो पोस्ट हैं उनको फर्स्ट प्रेफरेंस दी होगी और उसके मार्क्स भी ज़्यादा होंगे तो उनको नॉन टाइपिंग वाली पोस्ट मिल जाएगी। लेकिन अगर टाइपिंग वाली पोस्ट आपको लेनी है और आपकी फर्स्ट प्रेफरेंस जो है वो टाइपिंग वाली पोस्ट है और आपने टाइपिंग क्लियर कर ली है तो फिर तो आपको एक पोस्ट जो है गारंटीड मिल जाएगी।
लेकिन अगर आप टाइपिंग में रह जाते हैं, टाइपिंग में कहीं ना कहीं आप अगर फेल हो जाते हैं तो आपको हो सकता है कि कोई भी पोस्ट ना मिल पाए। तो आप अपनी टाइपिंग को ठीक तरीके से कर लीजिएगा, क्योंकि इसके अंदर जो फ़ायदा होने वाला है वो कैटेगरी वाइज फ़ायदा होने वाला है। ओबीसी, एससी, एसटी को जो है कैटेगरी वाइज काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है सीबीटी टू के अंदर, क्योंकि इसके अंदर जो है इन कैंडिडेटों से मैंने जो मेरे दोस्त थे उनसे मैंने बात करी, उनके जो दोस्त थे उनसे बात की, तो इन तीनों कैटेगरी में जो एवरेज अटैम्प्ट रहा है वो सत्तर से अस्सी ही एवरेज अटैम्प्ट रहा है सभी कैटेगरी में। लेवल टू, लेवल थ्री और लेवल फाइव की मैं बात कर रहा हूँ। ओबीसी का थोड़ा सा हाई चला गया, लेकिन एससी एसटी के अंदर जो एवरेज अटैम्प्ट रहा है वो ये अटैम्प्ट आपका रहा है। तो इसके अंदर जाहिर सी बात है कि आपकी सत्तर तो कट ऑफ जा ही नहीं सकती, और सत्तर अगर किसी ने अटैम्प्ट किए हैं तो उसके गलत भी होंगे क्वेश्चन। तो जाहिर सी बात है जो एससी और जो एससी की जो कट ऑफ आपकी रहने वाली है एससी एसटी की, तो इसके अंदर सीबीटी टू के अंदर उनको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है, कैटेगरी वाइज उनको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। मैंने आपको सारी चीज़ें समझा दी हैं, टाइपिंग का क्या महत्व रहने वाला है, किसको पोस्ट मिलेगी किसको नहीं मिलेगी। आशा करता हूँ आप सारे जो फैक्ट हैं वो समझ चुके होंगे और अपने आने वाले जो स्टेप है आपका उसमें आप लग जाइए। अगर आपके नंबर कम हैं तो कट ऑफ एनालिसिस जो मैंने बताया है आपके अगर दो तीन नंबर इससे कम है फिर भी आप टाइपिंग की जो तैयारी है वो करते रहिए, क्या पता कट ऑफ कम आ जाए, आपका भी नंबर आ जाए। तो आप इस तरीके से फाइनल दौड़ तक कंप्लीट कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।